Good afternoon students. Today we are going to start exercise 2.2 and here first question is if you subtract 1 by 2 from a number and multiply the result by 1 by 2 you get 1 by 8. What is the number? Means हम अगर किसी नंबर में से वन बाई टू को सब्ट्रैक्ट करें एंड देन उसको मल्टीप्लाई करें वन बाई टू से तो हमें रिजल्ट जो होगा वो वन बाई एट मिलेगा। तो वो नंबर क्या है? So here solution let the number be x हमने सपोज क्या किया कि वो नंबर क्या है? वो नंबर है एक्स ना अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें क्या करना है? We have to subtract one by two हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया then we have to multiply by one by two तो हमने वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दिया और उसका रिजल्ट क्या बोला है आपको कि वन बाई एट तो result is equals to one by eight now solve करेंगे। वन बाई टू यहाँ मल्टीप्लाई में तो यहाँ पे जाके क्या हो जाएगा रेसिप्रोकल तो वन बाई टू को ट्रांसपोज किया तो यहाँ पर हो गया वो टू बाय वन टू वन ज़ा टू टू फोर ज़ा एट यहाँ पर हो गया आपका वन बाई फोर यहाँ हो गया one by x minus one by two. अब वन बाई टू यहाँ माइनस का है ट्रांसपोज करेंगे तो यहाँ हो जाएगा जाकर प्लस का वन बाई फोर यहाँ पर हो गया आपका ये वन बाई टू प्लस का। अब यहाँ पर डिनोमिनेटर चेंज है तो हमें पहले सेम बनाना पड़ेगा। डिनोमिनेटर सेम बनाएँगे तो हमने लिया एलसीएम फोर वन ज़ा फोर पहले करते हैं डिवाइड देन करते हैं मल्टीप्लाई मतलब न्यूमरेटर से करते हैं डिवाइड एंड सॉरी डिनोमिनेटर से करते हैं डिवाइड एंड न्यूमरेटर से करते हैं मल्टीप्लाई तो four divided by four that is equals to one and one multiply one that is equals to one now two divided four divided by two that is equals to two and two multiply by one that is equals to two two one one three one आपका आंसर हो गया three by four clear Now second question is the perimeter of a rectangular swimming pool is 154 meter. Its length is 2 meter more than twice its breadth. What are the length and breadth of the pool? ठीक है क्वेश्चन क्या है आपका कि एक रेक्टेंगुलर स्विमिंग पूल है और उसका पेरीमीटर जो है वो 154 है। तो हमने यहाँ पर एक बना लेते हैं हम रेक्टेंगुलर पूल इसका पेरीमीटर पेरीमीटर मतलब उसकी जो बाउंड्री है वो कितनी है? 154 मीटर है। हमने ये लिख लिया यहाँ पर। अब क्या बोला है? Its length is two metre more than twice its breadth मतलब कि ब्रेथ से अगर ट्वाइस किया और उसमें टू क्या करना है हमें ऐड करना है। मोर यानी हमें टू ऐड करना है तो उसकी लेंथ आ जाएगी। पर अब हमें ब्रेथ ही नहीं पता तो हम लेंथ कैसे निकालेंगे? तो इसलिए हमें क्या करना है? सपोज़ कि यहाँ पर ब्रेथ क्या हो रही है? एक्स तो ये ब्रेथ हमने एक्स मीटर करी सपोज़ तो उसके according according to question length क्या हो जाएगी? तो आपकी लेंथ हो जाएगी ट्वाइस करना है पहले तो हमने इसका ट्वाइस किया एक्स का ट्वाइस किया तो टू एक्स और उसमें टू को क्या करना है? ऐड करना है। तो ये आपकी होगी लेंथ ये आपकी ब्रेथ हो गई, ये हो गई लेंथ हो गई। अब आपसे पूछा है कि ब्रेथ और लेंथ लेंथ जो है वो क्या होगी? तो हमें पता है कि पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या होता है। हमें पता है कि रेक्टेंगुलर का रेक्टेंगल का पेरीमीटर क्या होता है। तो perimeter of perimeter of rectangular Rectangular pool is equals to क्या होगा, टू एल प्लस बी। तो यहाँ पर आपको क्या है दिया हुआ है पेरीमीटर, तो पेरीमीटर जहाँ जो दिया है हमने एज इट इज़ लिख दिया। अब यहाँ पर टू एज इट इज़ रहेगा, लेंथ हमने लिख लिया है इसे क्वेश्चन में से, और यहाँ पर फिर ब्रेथ, ब्रेथ कितनी है एक्स है, ठीक है, टू एक्स और एक्स हो गया आपका three x, two as it is, two यहाँ पर क्या है मल्टीप्लाई में, तो टू यहाँ पर आकर क्या हो जाएगा हमारा डिवाइड हो जाएगा, तो टू यहाँ पर डिवाइड हो गया, टू सेवन जा फोर्टीन, वन यहाँ पर बच गया आपका, तो टू सेवन जा अगेन फोर्टीन, यहाँ पर हो गया seventy seven, three x plus two, two plus का यहाँ पर आके हो गया आपका माइनस, तो ये हो गया आपका seventy five, three x, three multiply का यहाँ पर आकर क्या हो जाएगा डिवाइड, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तो यहाँ पर आपकी x is equals to twenty five. X हमारा क्या था ब्रेथ, तो हमारी ब्रेथ आ गई यहाँ पर ट्वेंटी फाइव, हम यहाँ पे इसी के आगे लिख देते हैं ब्रेथ। अब हमें पता है लेंथ, लेंथ निकालनी है, तो लेंथ क्या थी हमारी, लेंथ हमारी है टू एक्स प्लस टू, तो two as it is, X की वैल्यू ट्वेंटी फाइव और यहाँ पर टू बाद में ऐड कर देंगे, फिर ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी और fifty plus two that is equals to fifty two, तो ये आपकी हो गई फिफ्टी टू मीटर उसकी लेंथ हो गई, ब्रेथ हो गई उसकी ट्वेंटी फाइव मीटर। हम एक बार चेक कर लेंगे कि हमारा आंसर सही है क्या। तो आपको पता है कि पेरीमीटर का फॉर्मूला होता है टू एल प्लस बी, ठीक है, तो two as it is, L की वैल्यू रखी हमने फिफ्टी टू, बी की वैल्यू अभी हमारी आई ट्वेंटी फाइव, इन दोनों को प्लस किया आपका हो गया सेवेंटी सेवन, यहाँ पर आपका टू, हमने इनका मल्टीप्लाई करके देखा सेवन टू ज़ा फोर्टीन, वन हो गया, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और वन फिफ्टीन, ठीक है। तो आपका मतलब पेरीमीटर कितना वन फिफ्टी फोर आना चाहिए था, जो कि क्वेश्चन में दिया है, इसका मतलब आपका आंसर सही है, आपकी लेंथ और ब्रेथ जो आई है वो सही है। Now third question is the base of an isosceles triangle is four by three centimetre, the perimeter of the triangle is four two by fifteen centimetre, what is the length of either of the remaining equal sides. ये आपका क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है कि आइसोसेलेस ट्रायंगल, तो पहले आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या होता है, आइसोसेलेस ट्रायंगल वो होता है जिसकी टू साइड्स क्या होती हैं, इक्वल होती है। तो हम ये कर रहे हैं सपोज कि ये दोनों साइड्स इक्वल हैं, ठीक है, ये हो गया। The base of isosceles triangle, उस और उसका बेस कितना दिया हुआ है, बेस दिया है फोर बाय थ्री सेंटीमीटर, तो ये four by three centimetre base है। The perimeter of the triangle, और इसका पूरा पेरीमीटर, पेरीमीटर मतलब बाउंड्री, मतलब कि इन तीनों का अगर ऐड किया जाता है तो वो कितना है perimeter, four two by four two by fifteen. इसको हम चेंज कर लेंगे, मिक्स फ्रैक्शन है तो इसको प्रॉपर इम्प्रॉपर में चेक कर चेंज कर लेंगे। तो फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी और सिक्सटी और प्लस टू सिक्सटी टू, तो सिक्सटी टू बाई फिफ्टीन centimetre. ये आपका हो गया। अब तीनों साइड्स को मिलाकर सिक्सटी टू बाई फिफ्टीन है और वन साइड जो है उसकी फोर बाय थ्री है, ठीक है। What is the length of either of the remaining equal side, तो आपको क्या फाइंड करना है, इन दोनों साइड को फाइंड करना है। अब जो नहीं पता होता है हम उसको क्या करते हैं, सपोज करते हैं कि वो एक्स है तो ये भी एक्स है तो ये भी एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब हमें पता है क्वेश्चन में दिया है कि बाउंड्री ये रही, तो हम क्या लिखेंगे, perimeter of, perimeter of isosceles, perimeter of isosceles triangle is equals to perimeter of क्या होगा, पेरीमीटर, इसका पेरीमीटर होगा sum of all side, sum of all sides. अब सम ऑफ ऑल साइड्स में एक साइड है उसकी एक्स, दूसरी एक्स है और तीसरी कितनी है फोर बाय थ्री। और यहाँ पर जो तीनों का सम था जो कि ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया है वो सिक्सटी टू बाय फिफ्टीन। यहाँ पर एक्स और एक्स को प्लस किया two x, four by three as it is, sixty two by fifteen as it is, two x as it is रहेगा, फोर बाय थ्री यहाँ प्लस का यहाँ पर आके क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। तो हमने किया फोर बाय थ्री को माइनस। यहाँ पर अब डिनोमिनेटर चेंज आ रहा है तो हमें इसको क्या करना है, सेम करना है। डिनोमिनेटर सेम करने के लिए एलसीएम लिया जो कि फिफ्टीन ही आएगा आपका, थ्री और फिफ्टीन का, तो डिनोमिनेटर सेम करने के लिए एलसीएम हो गया आपका fifteen. Fifteen divided by fifteen that is equals to one and multiply by sixty two that is equals to sixty two. Three fifteen divided by three that is equals to five and five multiply by four that is equals to twenty. Sixty two, sixty two minus twenty is equals to forty two and fifteen as it is. अब यहाँ पर टू क्या है मल्टीप्लाई में, तो टू हो जाएगा यहाँ पर जाकर के डिवाइड में, टू हो गया डिवाइड में और एक्स हो गया आपका एज it is. To से कैंसिल कर देंगे, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, तो हमारी एक्स की वैल्यू आ गई twenty one by fifteen centimetre में क्वेश्चन था तो centimetre unit. Third question is complete. जो दोनों साइड्स हैं वो आपकी क्या हो जाएंगी आइसोसेलेस ट्राइंगल की, वो दोनों हैं आपकी twenty one by fifteen. Cancel out भी कर सकते हैं इसको थ्री की टेबल से, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन एंड थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तो आपका आंसर हो गया seven by five centimetre. Now fourth question is sum of two numbers is ninety five, if one exceed the other by fifteen find the numbers. Means क्या है क्वेश्चन का, क्वेश्चन में क्या बोलना चाह रहा है कि दो नंबर्स हैं उनका सम नाइन्टी फाइव है, one number exceed the other by fifteen, मतलब एक नंबर दूसरे से फिफ्टीन ज़्यादा है, तो हमें पता ना है कि वो नंबर्स क्या हैं। तो हमें पहला नंबर ही नहीं पता तो हम पहले को क्या कर लेंगे, सपोज फर्स्ट नंबर जो है वो एक्स है और दूसरा उससे फिफ्टीन ज़्यादा है तो दूसरा नंबर क्या हो गया आपका एक्स प्लस फिफ्टीन। और अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोला है कि इन दोनों का सम कितना है, इन दोनों का सम है नाइन्टी फाइव, तो हमने इन दोनों का क्या कर दिया यहाँ पर सम कर दिया, इन दोनों का सम नाइन्टी फाइव है। अब इन दोनों का सम किया, एक्स और एक्स हो गया टू एक्स, फिफ्टीन हो गया आपका as it is, ninety five as it is, two x again as it is, fifteen यहाँ प्लस का यहाँ पर जाकर हो जाएगा आपका माइनस का, तो ninety five minus fifteen that is equals to eighty, Two x as it is, x as it is रहेगा, टू यहाँ मल्टीप्लाई में यहाँ पर आकर हो जाएगा डिवाइड, टू फोर ज़ा एट और ज़ीरो का ज़ीरो। तो आपका एक्स की वैल्यू आ गई, एक्स मतलब फर्स्ट नंबर एक्स जो फर्स्ट नंबर है आपका वो हो गया फोर्टी। अदर क्या बोला था कि वो उससे फिफ्टीन ज़्यादा है, तो दूसरा नंबर क्या हो गया आपका, इससे फिफ्टीन ज़्यादा लेना है आपको, तो अदर नंबर जो है आपका वो x plus fifteen is equals to कितना हो जाएगा, फोर्टी प्लस फिफ्टीन जो कि फिफ्टी फाइव। ठीक है, तो आपका फोर्टी और फिफ्टी फाइव नंबर्स हो गए। आप चेक कर लीजिए कि दोनों का सम नाइन्टी फाइव हो रहा है, हो रहा है, इसका मतलब आपका क्वेश्चन सही है। Now question number five, two numbers are in the ratio of five ratio three, if they differ by eighteen what are the numbers. Question में बोल रहा है कि टू नंबर्स जो हैं उनका रेशियो है फाइव रेशियो थ्री, मतलब एक जो है फाइव के रेशियो में और एक थ्री के रेशियो में, और डिफर, डिफर मतलब कि उन दोनों में डिफरेंस क्या है, उन दोनों में डिफरेंस है एटीन। तो क्या बोला है आपसे कि वो नंबर्स क्या हैं। अब हमें तो पता, जहाँ पर भी रेशियो की बात होती है, रेशियो क्या होता है सबसे पहले, ratio is the smallest unit of any number. Ratio जो होता है सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होती है, कोई नंबर नहीं होता है वो। तो अब रेशियो के साथ हमें हमेशा क्या पुट करना होता है, एक्स वाई, कोई भी वेरिएबल को पुट करना होता है। तो हम एक्स ले लेते हैं कि जो दो नंबर्स है वो हमारे क्या हैं, दो नंबर्स, तो एक नंबर हमारा हो गया फाइव के साथ में एक्स पुट कर दिया हमने, और दूसरा हो गया हमारा थ्री के साथ में एक्स। तो ये दो नंबर्स हो गए फाइव एक्स और three x. Now according to question क्या बोला गया है कि इन दोनों में डिफरेंस है एटीन का। अब ये तो अंडरस्टूड है कि भाई फाइव एक्स बड़ा होगा थ्री एक्स से, तो इसका मतलब कि फाइव एक्स में से अगर मैं थ्री एक्स को माइनस कर दूँ तो क्या हो जाएगा, एटीन आ जाएगा, क्योंकि बोला है ना कि उन दोनों में डिफरेंस एटीन का है। तो ये आपका हो गया सॉल्यूशन। अब इसे हम, ये हमारा हो गया स्टेटमेंट बन गया। अब हमें इसे सॉल्व करना है। Five x minus three x is equals to two x और eighteen as it is, x as it is रहेगा, टू यहाँ से मल्टीप्लाई में तो वो हो जाएगा डिवाइड में, तो ये हमारे हो गया, कैंसिल किया तो हो गया टू नाइन ज़ा एटीन, तो x is equals to nine here. अब आपका एक्स की वैल्यू आ गई। अब आपको क्वेश्चन में क्या दिया था कि वो है फाइव रेशियो थ्री में, तो फाइव रेशियो थ्री में और हमने क्या उसको कर दिया था, एक्स कर दिया था, तो पहला नंबर फाइव एक्स दूसरा थ्री एक्स, तो हम दोनों के साथ नाइन को यहाँ पे एक्स की वैल्यू पुट कर देंगे। तो यहाँ पे हमने वैल्यू पुट करी तो फाइव के साथ किया तो फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, नेक्स्ट वाले में क्या हो गया थ्री के साथ में हमने किया एक्स की वैल्यू पुट करी नाइन, तो यहाँ पर हो गया ट्वेंटी सेवन। अब इन दोनों में हम देख लेते हैं कि क्या डिफरेंस करने पर एटीन आ रहा है क्या, तो five minus seven that means fifteen minus seven is equals to eight and three minus two is equals to one, eighteen आ गया। इसका मतलब आपका क्वेश्चन जो है, आपका सॉल्यूशन जो है वो सही है, मतलब एक नंबर फोर्टी फाइव है, दूसरा ट्वेंटी सेवन है। Now question number six, three consecutive integers add up to fifty one, what are three integers. इसका मतलब है कि जो थ्री कंसेक्यूटिव इंटीजर्स हैं उनका जो सम है वो फिफ्टी वन है। तो वो थ्री इंटीजर्स क्या हैं? पहले कंजिक्यूटिव का मतलब क्या होता है? कंजिक्यूटिव मतलब कंटिन्यू नंबर, जैसे वन टू थ्री है तो उनमें क्या होता है कि जो आगे नेक्स्ट नंबर होते हैं उनमें क्या होता है, वन वन प्लस होता जाता है, ऐड होता जाता है। तो ये क्वालिटी हो गई। तो फर्स्ट नंबर अब हमें नहीं पता है तो हम आगे के कैसे निकालेंगे? तो फर्स्ट नंबर को हमने सपोज किया वो एक्स है, तो फर्स्ट नंबर अगर एक्स है तो अगला एक्स प्लस वन हो जाएगा, उसके बाद एक्स प्लस टू हो जाएगा, फिर एक्स प्लस थ्री, ऐसे करके नंबर्स होते जाएंगे। तो हमें थ्री नंबर्स चाहिए। तो फर्स्ट नंबर है हमारा एक्स, नेक्स्ट नंबर है एक्स प्लस वन और उसके बाद है एक्स प्लस टू। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या है कि तीनों नंबर का क्या है एडअप करते हैं अगर हम उनको, तो क्या आना चाहिए फिफ्टी वन। तो हमने तीनों को क्या कर दिया यहाँ पर ऐड कर दिया, तो तीनों को ऐड करने पर हमारा फिफ्टी वन हो गया। अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, एक्स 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 मतलब थ्री एक्स, टू और one three, fifty one as it is, three x as it is, fifty one, three यहाँ पर प्लस का यहाँ पर हो गया माइनस का, fifty one minus three that is equals to forty eight, three x as it is, x as it is, three multiply में तो यहाँ आकर हो जाएगा डिवाइड में, थ्री वन जा थ्री, थ्री सिक्स जा eighteen, here x is equals to sixteen, मतलब कि फर्स्ट नंबर आपका क्या हो गया सिक्सटीन, नेक्स्ट नंबर क्या हो गया आपका वन प्लस करना है तो सेवनटीन, उसके बाद अगला क्या हो गया एटीन। अब आप देख लेंगे अगर इन तीनों का सम फिफ्टी वन है इसका मतलब सही है, एट और सेवन होता है फिफ्टीन, फिफ्टीन और सिक्स होता है ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन का वन कैरी किया टू, टू और वन थ्री, थ्री और वन फोर, फोर और वन फाइव, मतलब कि आपका क्वेश्चन जो है वो क्या है सही है। Clear. Now next question is, next question is question number seven. The sum of three consecutive multiples of eight is eight hundred eighty eight, find the multiples. Question क्या है कि sum of three consecutive multiple of eight, consecutive numbers भी हैं वो और एट के मल्टीपल्स भी हैं। तो कंसेक्यूटिव मतलब पहला एक्स है, नेक्स्ट एक्स प्लस वन है और उसके बाद वाला एक्स प्लस टू है, और वो मल्टीपल्स हैं एट के, इसका मतलब हमें उनमें मल्टीप्लाई करना है एट का। और अगर उनको क्या कर दें सम और उनको ऐड कर दें तो वो ट्रिपल एट के इक्वल हो जाते हैं, तो आपको मल्टीपल्स बताने हैं। तो हम इसको सॉल्व करेंगे। फर्स्ट पहले हमारा नंबर जो था वो एक्स है, अगला नंबर हमारा एक्स प्लस वन है और उसके बाद एक्स प्लस टू, और फिर क्या बोला था कि वो एट के मल्टीपल्स हैं तो हमने एट से उनका मल्टीप्लाई कर दिया। और क्या बोला था उनका सम जो है, उनका सम जो है वो किसके इक्वल है ट्रिपल एट के। अब हमें सॉल्व करना है, eight multiply by x that is equal equals to eight x. यहाँ पर सॉल्व किया हमने तो एट एक्स हो गया और एट वन ज़ा एट, यहाँ पर एट एक्स हो गया अगेन और एट टू ज़ा sixteen, triple eight as it is, eight x eight x और एट एक्स कितना हो गया eight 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 twenty four हो गया, एट और एट सिक्सटीन, सिक्सटीन और एट ट्वेंटी फोर, सिक्सटीन और एट भी कितना होता है ट्वेंटी फोर ही, और triple eight as it is, twenty four x here यहीं पर रहेगा, ट्वेंटी फोर यहाँ प्लस का यहाँ जाकर क्या हो जाएगा माइनस का हो जाएगा, Eight minus four that is equals to four, eight minus two that is equals to six and eight is equals eight as it is, twenty four x as it is, twenty four multiply में यहाँ पर आकर हो जाएगा आपका डिवाइड में। अब हम इसको कैंसिल कर देंगे, टू से भी हो ही रहा है, दिख रहा है हमें इवन नंबर है, ट्वेल्व से भी हो जाएगा, देख लेते हैं हम, टू से कर लेते हैं पहले, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, ट्वेल्व से अब हो जाएगा, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स माइनस किया तो सेवन हो गया, तो सेवेंटी टू हो गया, तो ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू, तो आपका कितना हो गया यहाँ पर x is equals to thirty six. अब हमें मिली एक्स की वैल्यू, यानी कि पहला जो था हमारा नंबर वो हमारा एक्स था, तो एक्स की जगह क्या हो जाएगा हमारा थर्टी सिक्स, अगला नंबर हमारा एक्स प्लस वन मतलब कि थर्टी सेवन, अगला नंबर एक्स प्लस टू यानी कि थर्टी एट, और वो मल्टीपल्स भी हैं एट के, तो हमें इन सबका मल्टीप्लाई एट पे करना पड़ेगा, तो हमें नंबर्स मिल जाएंगे, तीनों नंबर मिल जाएंगे। एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, फोर्टी एट का एट कैरी किया फोर, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और फोर हो गया आपका ट्वेंटी एट, तो पहला नंबर आ गया आपका two eighty eight. Next number आपका एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स का सिक्स कैरी किया फाइव, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और फाइव हो गया आपका twenty nine. Next eight eight ज़ा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर का सिक्स कैरी किया सिक्स, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और सिक्स आपका हो गया थर्टी। तो ये आपके तीनों नंबर हो गए। अब आप इन तीनों को सम करके देख लो, अगर ट्रिपल एट आता है तो आपका क्वेश्चन सही है, प्लस करके देख लेते हैं हम, एट और सिक्स फोर्टीन, फोर्टीन और फोर एटीन, एटीन का एट कैरी किया वन, नाइन और वन टेन, टेन और एट एटीन, एटीन का एट कैरी किया वन, थ्री वन फोर, फोर और टू सिक्स, सिक्स और टू एट, मतलब कि हमारा ये जो तीनों हमारे आंसर्स आए हैं वो तीनों सही है। Now next and last question, eighth question. Three consecutive integers are such that when they are taken in increasing order and multiplies by 2, 3 and 4 respectively and, uh, they add up to 74. Find these numbers. ठीक है, क्या बोला है सबसे पहले कि three consecutive integers, that means अभी हमने देखा कंसेक्यूटिव मतलब एक्स, एक्स प्लस वन और एक्स प्लस टू। ठीक है, अब क्या बोला है कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में है तो इंक्रीजिंग मतलब बढ़ रहे हैं, दिख रहे हैं हमें कि एक्स से x plus one x plus two है, और उनको मल्टीप्लाई करना है टू थ्री और फोर से। तो पहले को किया मल्टीप्लाई टू से, then किया थ्री से और उसके बाद में किया हमने फोर से, और उनका सम जो है वो है सेवेंटी फोर। तो इन तीनों को जब हमने ऐड कर दिया तो सेवेंटी फोर है। तो आपको बताना है कि वो नंबर्स क्या हैं। ठीक है, तो two multiply by x two x, three into x that is three x, three one ज़ा थ्री, फोर एक्स and four to ज़ा eight and seventy four as it is. Four और थ्री सेवन, सेवन और two nine, nine x, eight और three eleven, seventy four as it is. Eleven यहाँ प्लस का जाकर माइनस हो जाएगा, seventy four minus eleven, four minus one is equals to three, seven minus one that is equals to six and nine x here. Nine multiply में यहाँ पर आके हो गया डिवाइड में, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, तो आपकी एक्स की वैल्यू आ गई सेवन। ठीक है, तो फर्स्ट नंबर था आपका एक्स जो कि सेवन, अगला नंबर एक्स प्लस वन यानी seven plus one that is equals to eight, और अगला नंबर एक्स प्लस टू यानी सेवन प्लस टू नाइन। ठीक है, अब मल्टीप्लाई करना है पहले वाले नंबर को टू से, दूसरे वाले को थ्री से और उसके बाद वाले को फोर से। देखते हैं अगर सम इसका सेवेंटी फोर आया मतलब सही है, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स। अब इनका सम देख लेते हैं, सिक्स और फोर टेन, टेन और फोर फोर्टीन का फोर कैरी वन, थ्री और वन फोर, फोर टू सिक्स और वन सेवन, मतलब कि ये सेवेंटी फोर आ गया। हमारा क्वेश्चन में भी सेवेंटी फोर था, इसका मतलब जो नंबर्स हैं वो क्या हैं, फोर्टीन, ट्वेंटी फोर और थर्टी सिक्स। स्टूडेंट्स आपको सॉल्यूशंस जो हैं सारे प्रॉपरली पीडीएफ में मिल जाएंगे, आपको नीट एंड क्लीन तरीके से अपनी फेयर कॉपीज़ में लिखना है इसे। क्लियर? Thank you.